नमस्कार फ्रेंड्स, आज आपको हम बताने वाले हैं इस वीडियो में, यानी कि बरसात में गोभी की नर्सरी गिराते हैं तो उनमें सबसे ज़्यादा अंगगलन की समस्या देखने को मिलती है। जैसे देख सकते हैं हमारे बीज आज सात दिन की हो चुकी है। आपको चलिए इधर दिखाते हैं आपको गिराने में आपको क्या क्या बर्ताव करना चाहिए। आप देख सकते हैं इधर हमने मसारी लगाया हुआ है। आप इधर भी हमारा बीज देख लीजिए। यह हमारी गोभी की नर्सरी है। साइड में देखिए हम इस पर नहीं मसारी लगाएँ, इसका क्या इफेक्ट है। अंगगलन की समस्या लगने का आपका उपाय बताएंगे। जैसे आप दो तीन दवाइयाँ आप हमारे हाथ में देख सकते हैं, मतलब इनके बारे में बताएंगे। आप देखिए इधर कितना हमारा प्लांट टूटा हुआ है। क्यों? क्योंकि हमें इस पर मसारी नहीं लगाया था। गिराने से पहले पहले हम खेत को अच्छे तरीके से जुताई करें, खेत को एकदम भुरभुरी बना दें। चलिए दिखाते हैं आपको कैसे भुरभुरी बनाया जाता है। देखते हैं यहाँ मिट्टी हमारी कितनी भुरभुरी है। इसमें सड़ी हुई गोबर की खाद हमने डाली हुई है। एक एकड़ में आप पाँच टाली खाद डाल सकते हैं, जैसे उसी माध्यम से इसमें भी आपको जितनी दूरी में आपको बीज डालनी है आप उतनी दूरी में इसको बीज डाल सकते हैं। जैसे देखते हैं हमने यहाँ से वहाँ तक बीज डाला हुआ है। साथ ही मसारी न लगाने से देखिए हमारा बीज कितना टूटा हुआ है बारिश में। अगर हमने मसारी लगाया होता तो बीज हमारी नहीं टूटी होती। चलिए बात कर लेते हैं अंगगलन की समस्या के क्या कारण होते हैं, क्यों लगते हैं, अंगगलन लगने से हमारी क्या, किस प्रकार हमारी फसल नुकसान होती है। चलिए आपको इस वीडियो में डिटेल जानकारी मिलती है। अगर चैनल पहले आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आने वाली सभी जानकारी आप तक मिल सके। देखिए यहाँ पे हमारे भी गोभी में लगा हुआ था, यह हमारी अंगगलन की समस्या है जिसे लड़का बोला जाता है, या आप वो कल्वलाइट बोल सकते हैं, या मतलब जड़ गलन बोल सकते हैं, तना गलन बोल सकते हैं, लड़का बोल सकते हैं। मतलब कि इसमें कोई भी मतलब प्लांट बचता नहीं है, जिसमें लग जाता है वो ख़त्म हो जाता है। तो फ्रेंड्स इसके आप उपचार के लिए क्या कर सकते हैं? फ्रेंड्स इसके उपचार के लिए आपको हम बताएंगे पांच ऐसी दवा जिसको आप स्प्रे करके आराम से लड़का दवा, मतलब इस लड़का बीमारी, अंगगलन, जड़ गलन की समस्या को आप आराम से कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले फर्स्ट दवा का हम नाम बताते हैं। फर्स्ट वो कौन सी दवा है जिससे कि हम स्प्रे करके आराम से इस लड़का से छुटकारा पा सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स फर्स्ट दवा की हम बात कर लेते हैं। फर्स्ट जो आप हमारी दवा देख सकते हैं, यह आपको यूपीएल कंपनी की दिख पा रही होगी, फंगिसाइड, जिसमें कार्बेंडाजिम बारह परसेंट प्लस मैनकोजेब तिरसठ परसेंट डब्ल्यू पी में है, डब्ल्यू पी फॉर्म में है। इसको हम प्रति पंद्रह लीटर पानी में बीस से तीस ग्राम स्प्रे करेंगे। आप या आपकी प्लांट चार दिन की या पाँच दिन की, मतलब जर्मिनेट के बाद आप इसमें स्प्रे कर सकते हैं। फ्रेंड्स उसके साथ में आप प्रति पंद्रह लीटर पानी में दस से पंद्रह एम एल आपको कीटनाशक लेना है, क्योंकि आपके फसल में कीट भी लगते हैं, उसको भी जैसे आप ले सकते हैं प्रोफेनॉस चालीस परसेंट प्लस चार परसेंट साइपरमेथ्रिन, इसी में आप इन दोनों का ले सकते हैं। फ्रेंड्स इन दोनों को एक साथ फंगिसाइड मिला के आराम से स्प्रे कीजिए। दूसरी दवाई हमारी आती है इमिडा, सॉरी, मीराडोर बायर कंपनी की। मीराडोर को आप प्रति एक एम एल में एक लीटर पानी को स्प्रे कीजिए, आराम से यह दवा कंट्रोल कर सकती है। फ्रेंड्स, दूसरी की हम बात कर लेते हैं कि जो जो कि यह मीराडोर आप ओनली एक हफ़्ते में एक बार स्प्रे करेंगे और जो आपको यूपीएल की साफ़ दिख पा रही होगी, यह एक हफ़्ते में आप मतलब आज अगर स्प्रे किए हैं तो आज के पाँचवें से छठवें दिन आप स्प्रे करेंगे। चाहे वो बरसात का सीज़न हो, रोज़ बारिश बारिश आ रहा हो। बारिश जब होती है तभी लगातार चार से पाँच दिनों बाद लगा चार पाँच दिन अगर बारिश होती है तो यह आपको लड़का देखने को मिल जाती है। फ्रेंड्स, हमारी तीसरी दवा आती है अडामा कंपनी की M star top. M star top Syngenta company बनाता है। एम स्टार टॉप भी अडामा कंपनी बनाता है। चाहे आप किसी भी कंपनी की लीजिए, लेकिन देख के लीजिए कि ओरिजिनल है या गलत है। सभी कंपनियों पे इस समय तो स्कैनर दिया रहता है। आप किसान भाई युवा हैं तो आप स्कैन की करके लीजिए, क्योंकि अगर अगर ओरिजिनल अगर परफेक्ट दवा मिल जाती है तो एक ही स्प्रे में हमारी सौ परसेंट क्लियर हो जाएगी जो लड़का बीमारी है। तो फ्रेंड्स, हमने आपको तीन दवाई की नाम बता दी। चौथी हमारी आती है पचास परसेंट कार्बेंडाजिम, जो कि बाविस्टिन के नाम से आप जानते होंगे। आपको उसको दो ग्राम प्रति पन, एक लीटर पानी में मिला दीजिए। मैंने कि पंद्रह लीटर पानी के लिए आपको तीस से चालीस ग्राम ले लेनी है और आपकी प्लांट अगर दस दिन की हो चुकी है तो उसमें स्प्रे कीजिए। अगर आपकी प्लांट चार से पाँच दिनों के है तो उसमें आप एक ग्राम एक लीटर पानी में घोल देंगे, यानी कि सॉरी पंद्रह लीटर पानी में आप पंद्रह से बीस ग्राम डालेंगे, तब आपकी अच्छा रिज़ल्ट मिल जाएगा। अगर हमारी अगली दवा आती है, दवाई आती है इस अंगलन से बचाने के लिए, जो कार्बेंडाजिम चौंसठ परसेंट या आप ले सकते हैं कापर। कापर का स्प्रे आप कीजिए तो फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। आप आराम से कॉपर जो आती है, लिक्विड फॉर्म में भी आती है और पाउडर फॉर्म में भी आती है, दोनों को आप किसी को भी ले सकते हैं, आराम से स्प्रे कीजिए। तो इस सड़न गलन की समस्या से आप आराम से रोक सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास शेयर कीजिएगा, क्योंकि यह अंगलन की समस्या टमाटर हो गया, मूली हो गया, गोभी की प्लांट हो गया, इन सभी में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारे बीच में लगा था, लेकिन हमने दवा का स्प्रे किया और इस समय नहीं लगा हुआ है। प्लांट आप देख सकते हैं काफ़ी एकदम फिटिंग दिख पा रहा होगा आपको, अब नहीं लगा हुआ है। चलिए फ्रेंड्स, आप जैसे देख सकते हैं एक दवा है जिसे मतलब वो कंटाप के नाम से जाना जाता है, या आप ले सकते हैं बायर कंपनी का नाटिवो।
या कंटाप आप कभी नहीं मारेगा, क्योंकि कंटाप मारने से आपकी प्लांट जो होता है छोटा हो जाएगा, वो विकास नहीं करेगा। आप नाटिबोल ले लेंगे बायर कंपनी की तो यह आपको बेटर रिजल्ट देगा, क्योंकि इसमें हमने स्प्रे किया है पिछले साल, इस साल तो हमने नहीं स्प्रे किए हैं। चलिए फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत। और साथ ही आपको यह भी ध्यान रखना है कि आपको मसारी ज़रूर लगाना है, क्योंकि बारिश के समय अगर मसारी नहीं लगाते हैं तो जिस तरह हमारी हाल हुई है उसी तरह आपकी भी हो सकती है। तो इसलिए आप ज़रूर मसाले लगाइए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।